नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास vivo T1 है तो यहाँ पे आप कैमरा सेटिंग कैसे कर सकते हैं और कैमरा के फीचर्स कैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जब आप कैमरा ओपन करेंगे तो इस टाइप से कुछ कैमरा ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप चेक मार्क करके एग्री कर देंगे, इसको ओनली this time कर देंगे ताकि इसी टाइम के लिए ये आपका लोकेशन ऑन कर सकें। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको night mode का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। night mode में यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इसको आप जूम करके भी फ़ोटो ले सकते हैं और इसके बाद यहाँ पे बैक कर देंगे। स्टाइल यहाँ पे आ जाता है, तो यहाँ पे इस टाइप से स्टाइल चेंज कर सकते हैं अलग अलग फ़िल्टर में, ठीक है। और इसकी लाइटिंग यहाँ से आप घटा बढ़ा सकते हैं। इसके बाद बैक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन आ जाता है। तो पोर्ट्रेट मोड में भी यहाँ पे आपको स्टाइल के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, यानी कि फ़िल्टर्स। तो इसको भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। ब्यूटी मोड यहाँ पे आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको स्किन टोन, वाइटनिंग और यहाँ पे स्माइलिंग फेस, फेस यहाँ पे थोड़ा सा नैरो हो जाता है और इस टाइप से मतलब अलग अलग फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो जो चीज़ आपको करनी है वो आप लगा सकते हैं। और यहाँ पे पोस्चर आ जाता है, तो यहाँ पे आप इसको क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे अलग अलग और भी ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ब्यूटी पे क्लिक कर लेंगे और ब्यूटी यहाँ से आप घटा बढ़ा सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे बुके मोड आ जाता है। तो बुके का बैक जो बैकग्राउंड में इफ़ेक्ट है वो आपका कैसा होना चाहिए, तो ये आपका इस टाइप से देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छी फ़ोटो आती है। बाकी आप इसको ऐसे घटा बढ़ा के देख लीजिएगा, तो जिस एंगल में फ़ोटो अच्छी आएगी उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे एक्सीलेंट हो जाता है, यहाँ से पुअर। इसके बाद यहाँ पे आपको HDR mode देखने को मिल जाता है। यहाँ पे HDR आप ऑन कर सकते हैं और ऑफ़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको बैक कर लेना है। बाकी यहाँ पे फ़ोटो मोड का ऑप्शन आ जाता है। तो फ़ोटो मोड में यहाँ पे आप जूम कर सकते हैं और यहाँ से अलग अलग फ़िल्टर यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे फ़िल्टर्स देखने को मिल जाते हैं। फ़िल्टर का कलर यहाँ से आप घटा बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ पे आपको गूगल कैमरा देखने को मिल जाता है कॉर्नर पे। यहाँ पे फ्लैश लाइट है, फ्लैश लाइट का यूज़ कर सकते हैं फ़ोटो के लिए। HDR mode और AI lens आपको देखने को मिल जाता है, इसको आप यहाँ पे ऑन ऑफ कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो सुपर मैक्रो ऑन हो जाता है, जो सुपर मैक्रो कैमरा है आपका। और इसके बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे फ्रेम लाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप इसको लगा देंगे तो यहाँ पे लाइंस देखने को मिल जाती हैं, जिससे आप कैमरे का एंगल डिसाइड कर सकते हैं फ़ोटो का। और यहाँ पे काउंटडाउन आ जाता है, तो अगर टाइमर लगाना है तो टाइमर लगा सकते हैं।
और फ्रेम यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, फुल स्क्रीन करना है तो फुल स्क्रीन कर सकते हैं, और यहाँ पे यूट्यूब के लिए चाहते हैं तो सिक्सटीन इस टू नाइन कर सकते हैं और वन इस टू वन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका फ्रेम आ जाता है। और बाकी रही बात सेटिंग की, तो सेटिंग पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको साउंड का और ये सब सेटिंग ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे अभी मैं बता दूँगी, लेकिन इससे पहले कुछ और सेटिंग्स आपको दिखा दिखा देती हूँ मैं। तो यहाँ पे आप चले जाएंगे वीडियो मोड में। तो पहले फ़ोटो में से मैं इसका फ्रेम लाइन ऑफ कर देती हूँ। वीडियो मोड में चले जाएंगे तो वीडियो मोड में यहाँ पे आप फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हैं, फ़िल्टर लगा सकते हैं अलग अलग फ़िल्टर के साथ भी आप यहाँ पे वीडियो ले सकते हैं। और ब्यूटी मोड आ जाता है, तो ब्यूटी मोड में भी आप इसको इंक्रीज़ कर लीजिएगा। और बाकी मोर पे जाएंगे तो मोर पे आपको 50 मेगापिक्सल का जो कैमरा है ये ऑप्शन ऑन कर से कर सकते हैं। पैनोरामा, लाइव फ़ोटो यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, स्लो मोशन ले सकते हैं, टाइम लैप्स प्रो मोड में फ़ोटो ले सकते हैं। ए आर स्टिकर्स आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे, आपको अलग अलग जैसे कि स्नैपचैट वगैरह में स्टिकर्स होते हैं वो देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाता है, यहाँ पे स्कैन वगैरह कर सकते हैं डॉक्यूमेंट। और यहाँ पे अब बात कर लेते हैं फ़ोटो मोड और वीडियो मोड की सेटिंग्स के बारे में। तो फ़ोटो मोड पे जब आप रहेंगे तो यहाँ पे आप थ्री लाइन पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कैप्चर साउंड बंद कर सकते हैं। जैसे फ़ोटो खींचते हैं तो आवाज़ आती है कैमरे में, तो ये आप साउंड बंद कर लीजिएगा। लोकेशन यहाँ से आप बंद कर सकते हैं और चालू कर सकते हैं। और यहाँ पे मिरर सेल्फी यहाँ पे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। रही बात वाटर मार्क की, तो वाटर मार्क यहाँ पे मैंने बंद कर रखे हैं। आप चाहो तो यहाँ पे कस्टम वाटर मार्क लगा सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं। तो इसकी वीडियो अलग से बना के चैनल पे जाके देख लीजिएगा। यहाँ पे वाटर मार्क आ जाता है, आपके मॉडल का नाम नीचे कोने पे लिखा हुआ आता है फ़ोटो के, और यहाँ पे टाइम का वाटर मार्क आ जाता है, टाइम भी लिखा हुआ आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे पोर्ट्रेट फ्रेमिंग यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी फ़ोटो आती है इसके साथ। और ए आई ऑटो फोकस यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, और ऑटो फोकस आपका यहाँ पे इस पे ऑटो होना चाहिए, ताकि जो अगर ग्रुपिंग वगैरह में फ़ोटो लेते हैं तो आइज़ के ऊपर डिटेक्ट करके ये ऑटो फोकस कर ले। और यहाँ पे एनिमेशंस आ जाता है, तो यहाँ पे आपका एनिमेशन कैसा होना चाहिए अगर ये फोकस करता है तो, तो आप अप्लाई पे क्लिक कर देंगे, ऐसे करके बैक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे कुछ सेटिंग अगर आपने गलत सेट कर दिया है तो इसको यहाँ पे रीसेट भी कर सकते हैं, ताकि यहाँ पे जो कैमरा है वो आपका डिफ़ॉल्ट हो जाए, ठीक है। और नए तरीके से कैमरा ओपन हो जाता है इसके साथ और सेटिंग आपकी रीसेट हो जाती है। अब बात रही वीडियो की, तो वीडियो पे जब आप जाते हैं तो थ्री डॉट पे जाते हैं तो यहाँ पे आप फ्रेम लाइन यहाँ पे भी लगा सकते हैं, रेजोल्यूशन यहाँ पे चेंज कर सकते हैं एक हज़ार अस्सी पी या फिर सात सौ बीस पी, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पे और भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। फ्रेम रेट, तो फ्रेम रेट यहाँ पे कितना रखना है, थर्टी एफ पी एस या सिक्सटी एफ पी एस, तो ये आप रख लेंगे। और सेटिंग पे चले जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद ये तो ग्लोबल है, मतलब ये ये तो कैमरे की सेटिंग हो गई जो मैंने आपको बताई थी। रही बात वीडियो की, तो वीडियो के लिए सिर्फ ये सेटिंग होती है। तो कोडेक पे क्लिक करेंगे तो जो यहाँ पे आपको प्रेफर कर रखा है हाई कंपैबिलिटी, तो आप इसी पे ही रहने देंगे ताकि यहाँ पे आपकी जो वीडियो वगैरह है वो ओरिजिनल आए, जैसी ये है वैसे ही। अदरवाइज़ अगर चेंज कर देंगे तो आपको ना कोडेक की प्रॉब्लम आ जाएगी। तो जब आप अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके दूसरे डिवाइस में डालते हैं तो शेयर वगैरह करने में ना ये थोड़ा सा ब्लैक स्क्रीन आ जाती है, शो नहीं करता परफेक्ट। तो इसके बाद यहाँ पे बैक कर देंगे। यहाँ पे भी रीसेट का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे कैमरा रीसेट कर सकते हैं, कहीं से भी कर लीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।